हे दोस्तों नमस्कार, हमारे अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछ रहे थे कि जो ग्रेजुएशन अंतिम वर्ष में जो स्टूडेंट हैं वो mppsc 2019 का form भर सकते हैं या फिर नहीं भर सकते हैं। और दोस्तों, इसमें मैंने जो सोर्स बताऊंगा, मैं आपको mppsc का जो नोटिफिकेशन आया है उसी को देखकर मैं आपको बताऊंगा, जिसमें फ्रेंड्स आपको ये बात क्लियर हो जाएगी कि नहीं आप भर सकते हैं या फिर नहीं भर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको एक बार बता दूं, वैसे आप सभी को पता होगा mppsc 2019 का नोटिफिकेशन आ गया है और इसमें दोस्तों फिर बाद में एक और नोट एक और बैक, मतलब नोटिस आया था जिसमें वैकेंसी बढ़ा दी गई थी, यानी कि लगभग 390 के आसपास वैकेंसी हो गई है, जो कि दोस्तों पहले 330 थी। आइए देखते हैं क्या है, क्या अंतिम वर्ष के जो छात्र हैं वो form भर सकते हैं कि नहीं। दोस्तों देखिए, मैं पढ़ रहा हूं, आप सुनते चलना। ऐसे अभ्यर्थी जो किसी ऐसी परीक्षा में सम्मिलित हुए हो जिसमें उत्तीर्ण होने के पश्चात वे आयोग की परीक्षा के लिए शैक्षणिक रूप से अर्ह हो जाएंगे, किंतु जिसका परिणाम घोषित नहीं हुआ है, तथा ऐसे अभ्यर्थी भी जो ऐसी अर्हकारी परीक्षा में सम्मिलित होने का आशय रखते हैं रखते हो प्रारंभिक परीक्षा में प्रवेश के पात्र होंगे। ऐसे समस्त अभ्यर्थियों के लिए जो आयोग द्वारा राज्य सेवा परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए अर्ह हो घोषित किए गए हों, मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख तक स्नातक समकक्ष या फिर या फिर जो भी ज़रूरी मतलब परीक्षा है उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन प्रस्तुत करने के अंतिम दिन तक या उसके पूर्व स्नातक या समकक्ष जो जरूरी परीक्षा है वो उत्तीर्ण नहीं की है, मुख्य परीक्षा हेतु आवेदन करने के पात्र नहीं होंगे। यानी कि दोस्तों कहने का मतलब ये है, आपका जो कौन स्टूडेंट form भर सकता है भले ही अंतिम वर्ष में है। दोस्तों जब मेंस के form भरे जाएंगे ना, उस समय आपका जो रिजल्ट है ग्रेजुएशन का वो दोस्तों कंप्लीट होना चाहिए। यदि उस समय तक आपका रिजल्ट नहीं आएगा दोस्तों तो आप form नहीं भर सकते हैं, इसमें ऐसा लिखा है, स्पष्ट लिखा है। तो अब यदि आपका दोस्तों देखिए अब कब तक बारह जनवरी का जो है पेपर है, तो ये मान लीजिए मार्च तक जो है, मार्च अप्रैल तक रिजल्ट आ जाएगा, मार्च अप्रैल तक और जून तक शायद। तो फ्रेंड्स आपके जो मतलब ग्रेजुएशन है वो क्लियर होनी चाहिए मेंस के form से पहले, वरना आप मेंस का form नहीं भर पाएंगे। तो आप समझ गए होंगे दोस्तों कि कौन अंतिम वर्ष के जो स्टूडेंट है वो form भर सकते हैं या फिर नहीं भर सकते हैं। और इसमें एक और बात बोली है दोस्तों, साक्षात्कार के पूर्व अनुप्रमाणन पत्र के साथ अर्हकारी परीक्षा उत्तीर्ण करने की अंकसूची प्रस्तुत करना।